कि हलोग फ्रैंड्स आज की वीडेो में आपको मैं अस्तर यानिके लाइनिंगे बताने वाला हूं कि किदने परकार की लाइनिंग होती है और अगर आप बुटिक चला रहे हैं यह खुद के कपड़े बनाते हैं बहुरे के बना के देते हैं तो आपको भी लाइनिंग लेने म o चाहिए तो उसका क्या तरीका है लगाने का यह वी तक देखना अगर आपको समझना है क्योंकि कोई चीज की इन्फोर्मेशन अगर आपको चाहिए तो वो चीज आप मिस कर डेंगे तो मैं चालते को आप इस वीडियो को आउन तक देखने जिससे कि आपको काफी knowledge मिले वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों के तीन कमड लेता हूं तो सबसे पहला comments आगा नेतिक आदिया का भाई सूर सिलने के बाद जो कपड़ा बसता है उसका देखिए मैं इसके उपर बहुत जल्द वीडियो लेके आऊँगा लेकिन आपको बताना चाहूंगा आज कल के जो कपड़े हैं उसमें इतना कम कपड़ा होता है कि पूरा का पूरा पढ़ जाता है कपड़ा नहीं बसता सैकिंड कमंड्स है स्रियान से सुकला का सर पिलीज लैंट साड़े चोधा चैस्ट च्यालिस सोल्डर पंद्रा सिंगल कटोरी से डबल कटोरी का इसमें विलावज हमें कटिंग बताएं तो देखे बताना चाहूंगा इसकी कटिंग में लेके आऊंगा बहुत जल्द लेकि कलर का सिमोल मीडिम लार्ज का बता दे यानििन का कहने का मतलब है कि आप मुझे आप लोग जो आपको काम सिखा रहे हैं यह पूरा नाप के साथ लिए तो इसके अंदर आपको न लेना है और किस तरह की सिस्ट को बनाना तो इसके उपर वीडियो बनाई हुई है आप हमारे कालर कटिंग गणे बीडियो देख सकते हैं अब दोस्तों चलते हैं और यह देखे मैंने इतनी सानी lining ले रखी है जो कि हमारी daily uses में आती है अब मैं आपको इसमें एक एक detail बताता हूँ कि कौन सी lining आपके लिए सबसे बढ़िया रहेगी तो दोस्तों यहाँ पर देखे मेरे पास lining के 9 तुकड़े हैं और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी lining आपक सबसे डीके से open करते हैं और इसको हम जब इस तरीके से करेंगे तो हम आप देखेंगे इस सरी की का पिया तो यहां पर यह जो लाइनिग यह इस तरीके की लिखती है आप देख रहें कितनी हलकी है इसको हम कहते हैं Mixed Lining अचा दोस्तों Mixed Lining क्यों कहते हैं उसका रिजन है जब हम अपने आपे अपने किसी जहां से लाइनिंग मिलती। उसको बोलते हैं मैं मिक्स लाइनिंग देगा यह लाइनिंग पहले आती थी अठार अर्वे मीटर फिर फिर बीस हुई आज के टाइम पे पत्चिस रुपे मीटर है उस लाइनिंग का जो फायदा है वह यह है कि इसमें हमें वास करने जोर नहीं पड़ती बस लेके आओ अब में तो लोग आपका 32 हिंची है 34-35 मिलता है यह तो उससे भी कम कर दिया क्योंकि मैंने अभी बुटिक बन कर दी हुई है ना मैं यह लाइनिंग यूजी नहीं करता हूं जादा तो पहले 35-34-37 अभी लोने 32 कर दी तो यह मिक्स लाइनिंग इसमें अब सबसे एक आपको एक चीजिए जहां पर देखना इतना हिस्सा जो है न यह वाला यह सापका कड़क हो गया तो यहां पर क्या है यह ज़्यादा प्रहस लगाने से स्टीम यह किस्सा कड़क भी हो जाता है तो यह मिक्स लाइनिंग जो कि हम सबसे ज़्यादा यूज करते थे आज से 5 साल पहले य इसका जो आज का करन्ट रेट चल रहा वह 25 रूपे मीटर उसका दोस्तों एक यह है इस लाइनिंग का जो नाम है मेरे को नहीं पता लेकिन मैं आपको बता देता हूं दोस्तों यह भी इसी तरीकी के तुकड़ा आता है इसमें थान नहीं होता इसका एक चीज़ बताना चा हुआ हूं और आपका कपड़ा है तो यहां पर मैं से नापते हैं दोस्तों इसका इस तरीके से नापेंगे तो दोस्तों ही आपका ठिके बिलाउज का अता है अब दोस्तों इसके अंदर जो आपको बताना चाहूंगा को यह दिहान से आप देखोगे एक तरीके सा यह न कोटन और लीजी वीजी टच देता लेकिन यह आपका पॉल लिश्टर मिक्स है यह भी आपका मिक्स की तर लाइनिंग में ही यूज होगा तो आप देख सकते हैं यह लाइनिंग को और इसका अरज बगारा मैंने आपको सब बता दिया तो यह इस तरीके का सिखाता हूं अब इसकोल मैं अलग रखते हैं अब दोस्तों हम एक यह लेते हैं दोस्तों यह वालिन जो लाइनिंग है यह भी मिक्स है लेकिन यह च्छी क्वालीटी में है ठीक है आपने पहले वाली quality जो देखी थी उसमें जाला transparent था, 60 था, ये वाली lining जो है mix में अच्छी quality में आती, अच्छी quality मिन्स मतलम कि ये आप लगा दोगे ना तो कोई customer पहचान नहीं पाएगा, और ना ही वो ये alteration देखा किसी चीज़ के ना उसे कोई problem होगी, लेकिन दोस्तों ये pure cotton नहीं है, इसमें भी mix है, इसका जो कपड़ा है वो थोड़ा मोटा है, लेकिन इसमें एक जो कमी है वो आपको बता देता हूँ, जैसे कि हम कहते हैं कि कोई suit अगर एक तिलब को भाग जाता है, तो आप lining लगा लो, lining लगाने से क्योंगा, lining आपके कपड़े को रोक ल कितना जा रहा है, तो ऐसी lining में आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन इसके अंदर ये जो rate है, आपका rate भी बताता हूँ, लेकिन ये जो lining में आपको बता रहा हूँ, mix में अच्छी quality वाली, दोस्तो इसकी जो मतलब किसी का भी suit बना के दो, कोई भी आपको alteration के लिए नहीं ब बना है, तो यहाँ पर मैंने आपको lining बताई, ये mix में अच्छी वाली है, पहले आती थी 25 रुप मेटर, आज की टाइम पर इसका जो price है, 25 रुप मेटर, हम इसको अलग रख देते हैं, ठीक है, अब दोस्तों, यहाँ पर lining लेते हैं, अब इस lining का क्या नाम है, तो ये lining में बताते हैं, दोस्तों, कपड़ी की तरह होती है, जैसे मर्जी रख लोगा, ठीक है, इसको ऐसे छोड़ दो, इस lining को हम ऐसे open करते हैं, इसमें quality आती है, और ये हर जगा नहीं मिलती, इस चीज़ का मैं आपको बताना चाहूँगा, ये lining ऐसी है, कि इसको एक बार ऐसे करो, और यासे press माल दो, अब दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है, कि ये ऐसे कर दिया, आप देख सकते हैं, इसमें, ये कपड़ा किस तरीके का दिख रहा है, इसमें हलका भी आता है, थोड़ा heavy भी होता है, तो quality change होती है, एक जैसी नहीं आती, ठीक है, और ये जो lining का पना है ये पना आपको मिलेगा 49 से लेके 44 सिंश तक, तो मैं अब की आपको दिखा जयता हे हूँ, दोस्तों, ये देखी है, ये वाला आपका 44 है, तो 49 से 44 सिंश तक का इसमें पना मिलता है आपको, जादा नहीं मिलेगा, बस इतना ही मिलेगा, और ये जो lining में आपको बता रहा कि आपको यह लेकर आना होता है उसके बाद दोस्तों से वास वास नहीं करना सीधा डारिंग लेकर आओं प्रेस करो कटिंग करके बना दो और मैं सबसे जादा यही लाइनिंग यूज करता हूं अब इससे एक अच्छी क्वालिटी में आती है वह मैं आपको बता देता हूं इसमें एक चीज ओर है दोस्तों कोई कोई लाइनिंग तो इतनी बड़ी होती है बताने सकते लेकिन किसी किसी लाइनिंग में कलर छोड़ जाता है तो यह चीज आप कस्टुमर से पहले बोल के चलो कि कलर अगल निकलता है वास करने के बाद तो हमारी गारंटी नहीं है ले अज के टाइम पर इसका इसका प्राइसिटों 35 सुल्पे मीटर से 38 मीटर सौफ वाले दे at 1 इसको नुझा रएक हूं अब दोसतों लाइनिंग ले रहा हूं वह अफ़Cu डिखाता हूं तो दोस्तों यह लाइनिंग है आप इसकी वराइटी को च्ट कि करें कि इस इस्में द तो यह आपकी कैमरिक लाइनिंग लगती है जो ब्रांडड कपड़े आते हैं दोस्तों उसके अंदर यह चीज यूज होती है मैं सबसे जाए यह वाली यूज करता हूं कैमरिक मेरी पसंद होती है पहले कि अगर मैं किसी का घर का कपड़ा बना रहा हूं तो सबसे पहले मुझे कैमरिक लाइनिंग मिल जाए यह लाइनिंग को आप दियान से देखो इसी क्वालिटी देखो दोस्तों आप दियान से अगर देख पाते हो तो यह क्वालिटी आप चेक करो एक कैमरिक लाइनिंग है और उसकी बार दोस्तों यहां पर एक स्टेच आता लेकिन camera खलकी भी होती थोड़ी camera के बिल्कुल कपड़े की तरह होती आप उसकी सलवार वगरा बना सकते हो camera की भी quality होती है यह चीज़ में आपको बताना चाहूँगा जैसे आपको camera कहीं भी नहीं मिलेगी आप कहीं भी आप लोगें नहीं मिलेगी तो यह camera के लाइनिंग है यह जब मैं लेता था तो पहले ही मिलती है 40 रूपे मिटर दोस्तों आज के टाइम पे इसका price 50 रूपे मिटर है लेकिन अगर इसका पना आपका 50 इंस के उपर जाता है यानि 48, 50, 52, 54, 60 तो हम यह 100 वाला देता है 50 रूपे मिटर क्योंकि बड़ा आज होता है तो कम लाइनिंग लगती है तो उन्होंने इस हिसाब से पैसे बढ़ा देती है वैसे उनको किस रेट मिलती है यह हमें नहीं पता क्योंकि मिलता तो हिसाब सी होगा और यह मैं आपको यहाँ पर बढ़ा चुक हूँ यह कैम्रिक लाइनिंग है इसका एक सबसे बड़ा फाइदा यह है कि इसे भी लेकिया हो हम डारेक्ट इसको जो बना दो ना इसमें कलर जाता है ना इसमें जाए वास करने जोलब पड़ती है लेकिन कुछ कैम्रिक ऐसी होती है वो छूते पड़ा चल जाती जैसे softness है उसमें कड़कपन होता है कड़कपन होने से क्या होता दोस्तों हमें लगता है कि कुछ doubt ठीक है तो ऐसा होता है कि 100% में से 98% lining होकी होती है लेकिन 2% क्या होता है दोने के बाद सुकड़ जाती है जैसे हमने suit में बना दिया हमें पता है कि लाइनिंग नहीं सुकड़ेगी हमने suit बना के दे दिया customer के सिखाया जाती है कि उन्होंने wash कर रहा हमने check है lining सुकड़ गई उसका color भी छूट गया लेकिन हम कभी भी अपनी book पे लिखके देते हैं कि धोने के बाद हमारे guarantee नहीं है ठीक है और हम tailor पे इतना time भी नहीं होता कि हम wash करके लगाए lining क्योंकि अगर wash करके लगाएंगे तो हमारा सारा time तो उसी में निकल जागा तो ये चीज़ आपको दिहान रखनी है और ये lining हर जगा नहीं मिलेगी इसका मैं एक तोड़ बताऊँगा कि आप कौन सी lining यूज़ कर सकते हो इसकी जगा पर जो कि बहुत अच्छा result देती है ठीक है तो ये lining उससे मिलती जुलती है लेकिन इससे कहते हैं अब इसी में एक variety ओर दिखाता हूँ मैं आपको दोस्तों ये भी एक camera lining है ठीक है लेकिन इसकी quality को आप देखोगे तो ये वाली से ये थोड़ा सा कड़कपन है ये बहुत softness है इसमें आप देखोगे बहुत पतली बहुत softness है ये ऐसा है कि कोई suit में लगा के बना के आप देखोगे न वो पता ही नहीं लगा पागया वो कहेगा कि कितनी प्यारी lining आप ने लगाई यही lining लगाऊ उनके demand यही होगी कि यह lining लगाऊ आप इसकी एक बार finishing देख सकते हो तो मैं जो अपनी booting में यूज़ करता हूँ न अभी मैंने आपको तीन lining दिखाई तो सबसे पहली दोस्तों है export lining दूसरी में camera का गई यह दोनों camera में लगती है मैं यह lining यूज़ करता हूँ क्योंकि आप जाओगे जब भी lining लेने के लिए तो यह तीन lining में आपको कोई भी color मिलेगा ऐसा फिल्कुल नहीं है कि camera में आपको सारा color मिल जागा इसमें सबसे बड़ी दिक्कत होती है color contrast की क्योंकि हर color इसमें नहीं मिलता इसलिए जो वाले अलग-अलग तरीके की lining रखते हैं और आपके पास अगर कुछ आ गया और हाँ एक चीज़ ओर किसी customer की demand है कि हमें यही lining चाहिए तो हम क्या करते हैं वाइड कलर के lining लेते हैं उसको डाइ कराते हैं customer उसका पैसा भी अलग से पे करता है क्योंकि उसको अच्छी quality की चीज़ चाहिए तो आप अलग से पे करके वाइड कलर के lining को डाइ कराके लगा सकते हैं तो यह जो है दोस्तों आपको दो वराइटी दिखाई मैंने अभी यह है camera lining इन दोनों का प्राइस एक है और यह भी पूरा-पूरा थान आता है आप जितनी मर्जी इसमें ले सकते हों अब दोस्तों बात करते हूं अब बात करते हैं इस lining की दोस्तों यह मैं आज से करीब 15-20 साल पहल जब मैं सीखने जाता था तो मैं यह लेके आता था इसका जो अर्ज है मैं आपको डबल में है यह नापके दिखाता हूं दोस्तों यह करीब 41-42 इंच के आसपास इसका अर्ज है यानि की पना और यह जो लोग आज भी यह यूज करते हैं इसका जो फायदा है वह भी बताऊंगा और इसमें नुकसान है वह भी बताऊंगा दोस्तों यह कोटन कपड़ा सबको पता है कि कोटन कपड़ा पहनने में अराम दैग होता है यानि कोई भी परेशानी नहीं होती तो आप इसको देखें यह थोड़ा हलका होता है इसमें हैवी वाली कोटन भी आती है मुझे इसका प्राइस बिलकुन भी नहीं मालूम क्योंकि मैं यह नहीं बना रहा इसका धान आता है जितना मर्जी आप ले सकते हो जिस तैम हम लगाते थे यह 35 मीटर आता था अब मुझे नहीं मालूम कि यह क कड़ जाएगा फिर इसको में खेजना पड़ता है उसके बार हम इसे प्रैस करेंगे यह महनत होती है इसके अंदर इसलिए इस लाइनिंग से जा रहाता है लोग बसते हैं क्योंकि इतना टाइम किसी के पास आत नहीं हो यह लाइनिंग हमारी बहुत बढ़िया होती है लेक ठीक है तो ऐसी लाइनिंग जो सुकड़ती है ना इस लाइनिंग को अगर मालों आपको धाई मिटर यूज करनी है तो इसको पूर्णे तीन मिटर लेके चलो तब जाके सुकड़के वह आपकी धाई मिटर बनेगी क्योंकि आपने जो आड़ा तिलचा निकलेगा उसको कट वाला कोई कपड़ा यूज कर रहे हो तो उस जगाप यूज कर सकते हैं दोस्तों यह आप देख रहे हैं तो यह क्या चीज है जैसे कि हम अपने पिलाजों बगरा बनाते हैं उसके लिए इसको हम सैंटून कहते हैं और यह जो अर्ज होता इसका 38 से 42 इंच के आसपास होता ह है उसमें आपको 22 मीटर का मिलेगा तो दुकान वाले 35 मीटर का रखते हैं और इस तरीके कर दोस्तों आप किसी भी नैट वाले में अगर बनाओगो तो एक मजबूती वगरा आ जाती है लेकिन इसमें भी क्वालिटी होती है अब जैसे कि मालूम है यहाप इसे खेच रहा ह छुब भी सकती है दिक्कत होती है काफी लोगों को तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों यह लीनिगी यह सिर्फ वाइट में आएगी आप यहाप दियान से देखेंगे तो आपको मैं इसका अर्च बता देता हूं अर्च दोस्तों इसका भई है 42 चीज के 44 चीज का असपास आएगा और यह जो कपड़ा इसको ध्यान से देखुआ है इसमें सैनिंग है पिलस दोस्तों कोटन है ठीक है सैनिंग के सारी कोटन है दूसरी बात यह है कि जब आप इसको को लेंगे तो माले लिए कोई कस्टुमर कहता है कोई कलर नहीं मिलता तो यह वाला हम लेके जाते हैं इसमें क्या होता है हम इसको कराते है डाइ जिस कलर में करानी है डाइ करानी के बार हम इसको बना लेते हैं तो इस लाइनिंग को कहते हैं डाइवल सैन्टून का काम क्या होता है कि कोई कोई भी आपको कितनी भी लाइनिंग लगानी हो और कलर नहीं मिलना बस आप आपको ले लेते हैं 40-50 रूपएं यह आपको डाइ वगोड़ा करने के बाद लेते हैं और दोस्तों एक सित बताना चाहूंगा यह जिनी लाइनक्र मैं आपको बताई है ना तो यह लाइनिंग यह मैं सोच ना एक हजार रुपए और सबॉ timber कभी भी में क्या करतें से मेरे पैसा कम दें या कुछ करें मैं कभी भी लाइनिंग की क्वालिटी को नहीं गिराता था क्योंकि इस से मेरे जो एक वैल्यू बनीवी ना लोग की नजर में उस भी इंपक्ट पड़ता है मतलब कि लोग सोचतें कि यह क्या लगा रही तो बहुत गटिया लाइनिंग लगा दी पैसे कम करें तो मैं क्या करता था कि मैं मैं कभी भी घटिया लाइनिंग नहीं लगाते साँ खलाय को आप पहले की लाइनिंग लगाते था ने क्यों क्यों लिवर को उसंदिर्ग उसफ्ण होगी से yellow घबारने वाले कपड़ों में अगर ये से कोटर में लगा दोगे तो यह बहुत हैवी हो जाएगा तो उसमें यह नहीं चलेगी चीज का ध्यान रखना अब दोस्तों मैंने आपको ती लाइनिंग बताई ना जो सबसे जाएदा चलती है मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आपको सबसे ईजी जाना है तो यहाँ पर मिक्स लाइनिंग मैंने आपको सबसे पहले दिखाई थी जो पच्छी सोरी मीटर के इस टाइम पर है इसको यूज करो कोई कोई भी कंप्लेंट आपकी इसमें नहीं आएगी ना तो कस्टूमर करेगा ना आपके पास आएगी सबसे बैस्ट है ठीक है उसके बाद दोस्तों अच्छी क्वालिटी में लेना है तो इसकी थोड़ी ऊच्छी क्वालिटी ले सकते हो लेकिन थोड़ी दस पर महंगी मिलेगी लेकिन दोस्तों मैं जो यूज करता हूं अपने घर के कबड़ों में यह देख लो यह एक्सपोर्ट की यह दोनों कैमरे की अगर यह नहीं मिल लेगी तो इसका एक सबसे बड़ी एक्जामपल है कि अगर आपको यह लाइनिंग नहीं मिली जो की बहुत कम जगा पर मिलती है दिल्ली में भी कोई दुकान ऐसी है लेकिन हर कलर नहीं मिलता तो जो सडार जी पग बानते है अपनी ठीक है उस पगड़ी का जो कपड़ा हो